मेरा नाम है सुमन। एक्चुअली poco ने आज बहुत अच्छा काम किया। poco ने इंडिया में लॉन्च किया poco X3 Pro, जो थोड़ा सा अपग्रेडेड है poco X3 से और Poco F1 से काफी ज्यादा। और Poco X3 Pro का जो प्राइस रखा गया है इंडिया में वो भी काफी बढ़िया। आज इसी विषय में बात करेंगे, but not about the specs. Poco X3 Pro क्यों अच्छा है और मेरा ओपिनियन आपके साथ शेयर करूंगा। बहुत जल्द Poco X3 Pro का unboxing एंड रिव्यू आने वाला है, पर पहले सेल के बाद, यानी पहले सेल आने दीजिए फ्लैश सेल में और खरीदूंगा, आपके सामने आऊंगा। Poco X3 Pro India में दो वेरिएंट में लॉन्च हुआ, छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी, प्राइस eighteen thousand triple nine. और ये आपको अर्ली बर्ड सेल यानी फर्स्ट सेल में मिल जाएगा विथ थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट। पर हाँ, वो सब के लिए नहीं। आईसीआईसीआई बैंक के अगर क्रेडिट कार्ड आपके पास है तो आपको वो इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और Poco X3 Pro का जो इसका ऊपर वेरिएंट आठ जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी वो आपको तकरीबन इक्कीस हजार में मिलता है, उसमें भी एक हजार का डिस्काउंट। तो Poco X3 Pro इस प्राइस को क्या जस्टिफाई करता है? जरूर जरूर जस्टिफाई करता है। अब ये फोन किसके लिए है? देखिए, सबके लिए नहीं, जो अच्छा परफॉर्मेंस चाहता है, अच्छा प्रोसेसर चाहता है, एक पावरफुल जीपीयू, पावरफुल सीपीयू और पावरफुल परफॉर्मेंस चाहता है, उसके लिए। अब प्रो लेवल का, प्रो ग्रेड का कैमरा आपको इसमें शायद नहीं मिलेगा, पर आपको डिसअपॉइंट भी नहीं करेगा। मैंने देखा कुछ स्टडी करके Poco X3 Pro को, तो जो मुझे अच्छा लगा वो प्रोसेसर। देखिए, Poco X3 Pro काफी सारे फोन से अलग होता है। जैसे मान लीजिए poco का खुद का ही फोन Poco F1, दूसरा Realme X7 Pro, Moto G 5G, OnePlus Nord, इस तरह के फोन से काफी आगे होता है इसका अंतुतु बेंचमार्क स्कोर। Four lakh ninety one thousand के आसपास इसका जो अंतुतु बेंचमार्क स्कोर वो आता है, जो मेरे हिसाब से इस प्राइस रेंज में कोई नहीं दे रहा है आपको। और उसी के साथ यहां पे जो Qualcomm Snapdragon 860, ये काफी पावरफुल प्रोसेसर होगा और इसका परफॉर्मेंस भी आपको काफी अच्छा देगा। आप क्यों? देखिए तीन चीज, एक इंप्रूव सीपीयू क्रायो 485 में यह रन कर रहा है। नंबर टू, इंप्रूव जीपीयू, यहां पे आपको एड्रीनो 640 मिल रहा है, यानी ग्राफिक्स लेवल काफी खास मिलने वाला है। थ्री, यहां पे आपको इंप्रूव जो, अ, एआई टेक्नोलॉजी वो आपको काफी गहरा मिलेगा। तो हाई लेवल का task, high apps, multitasking, video editing, gaming वगैरह काफी अच्छा होगा। साथ में लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी जो सिक्स लेयर तक इंप्रूव आपको मिल जाएगा, ये भी काफी अच्छा है। और इसमें आपको गेमिंग टर्बो भी मिल जाएगा। अब एक अच्छा प्रोसेसर तो दिया गया है, पर what's about the storage type? अब इसमें भी आपको फ्लैगशिप लेवल का एक स्टोरेज टाइप मिलता है, यूएफएस 3.1।
जो आपको काफी अच्छा परफॉर्मेंस देगा UFS 2.1 एंड UFS 3.0 से। इसका जो स्पीड वो आपको 2100 Mbps पर सेकेंड मिलेगा, तो काफी बढ़िया। तो ये सब मिला के भैया इसका परफॉर्मेंस एक नेक्स्ट लेवल का होने वाला है। अब इस फोन का अगर आप डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी देखोगे तो वो आपको उतना पसंद नहीं आएगा, क्योंकि देखिए Poco X3, X3 Pro same आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए वो Poco X3 normal और ये Pro, ये मान के चलिए कि भाई ये Pro वेरिएंट है और इसमें आपको वही पॉलीकार्बोनेट, पॉलीकार्बोनेट का फ्रेम और थोड़ा सा ग्लॉसी पैनल, पोको का ब्रांडिंग बड़ा और स्क्रैचेस जरूर आएगा। हाँ, टीपीयू केस आपको मिलेगा, वो यूज कीजिएगा। पर इस बार आपको थोड़ा सा यहां पे हल्का मिलेगा, यानी लाइट वेट मिलेगा कंपेयर टू Poco X3, जहां पे आपको इतना मोटा सा आपको फोन मिला था और इन हैंड फील उतना बढ़िया नहीं था। तो ये इस बार नजर में दिया गया। अब IP53 सर्टिफाइड है इस ये फोन में, यानी वाटर से कुछ हद तक आपको ये बचाएगा और ये डस्ट प्रूफ भी है। अब इस फोन में और एक चीज देखिए, 3.5 mm जैक इसमें दिया गया है। यहां पे आपको जो आयर ब्लास्टर वो भी दिया गया है, USB टाइप सी और हाइब्रिड सिम स्लॉट आपको यहां पे मिल जाएगा, यानी माइक्रो एसडी कार्ड आप यूज कर पाओगे। 4G प्लस यानी कैरियर एग्रीगेशन आपको यहां पे मिलेगा। अब देखिए डिस्प्ले वही 6.67 इंचेस का, मिडिल में पंच होल। अब अपग्रेड कहां पे है, 120 हर्ट्ज, वो तो हमें प्रीवियस मॉडल में भी मिल गया था। 240 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट, बट यहां पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 6 का प्रोटेक्शन दिया गया है जो काफी अच्छा इंप्रूव है। अब देखिए इस प्राइस में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 6 हमें नहीं मिलता है। अब देखिए अगर फोन आपका टूटेगा तो वो किसी भी एंगल से टूट सकता है, पर एटलीस्ट हमें दिया गया है ये प्रोटेक्शन। और यहां पे आपको और एक चीज अच्छा दिया गया है, 60 हर्ट्ज, 90 हर्ट्ज, 120 हर्ट्ज, इसमें आप शिफ्ट कर सकते हो। इससे फायदा क्या है, बैटरी जो है वो काफी अच्छे से आपको प्रोवाइड करेगा। अगर 60 हर्ट्ज में रहते हो, आपका जरूरत नहीं है, तो आपको बैटरी काफी अच्छा इंप्रूव देगा। और उसके बाद 90 हर्ट्ज, 60 हर्ट्ज से थोड़ा तो आपको ड्रेन होगा, पर 120 हर्ट्ज जैसा नहीं। तो ये आपके ऊपर है। और यहां पे वाइट वाइन L1 का सपोर्ट, HDR10 का सपोर्ट भी आपको मिल जाएगा, काफी अच्छा है। पर जो मुझे अच्छा नहीं लगा वो 450 निट्स का पीक ब्राइटनेस, थोड़ा सा दिक्कत होगा आउटडोर में। अब इस फोन में आपको डुअल स्पीकर मिलता है। अब इसमें भी नया टेक्नोलॉजी क्या है, हाई रेस ऑडियो तो आपको मिलता ही है, पर Qualcomm Snapdragon aptX sound technology HD वाला, इसमें आपको लो डिस्टॉर्शन मिलेगा और वायरलेस एंड जो ब्लूटूथ है उसमें आपको HD क्वालिटी साउंड मिलेगा, काफी बढ़िया। अब इस फोन में आपको जो डुअल स्पीकर दिया गया है वो हाई रेस ऑडियो के साथ, यानी क्वालिटी बढ़िया होगा जब आप मीडिया को कंज्यूम करोगे।
अब भाई फ्लैश सेल सिक्स्थ ऑफ अप्रैल को, उतने दिन तक मुझे वेट करना है क्योंकि फ्लैश सेल में मुझे वो खरीदना है और मैं वो जो गोल्डन टाइप कलर उसके साथ जाऊंगा। और आप क्या मेरे साथ आना चाहोगे? उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना होगा और थोड़ा सा मुझे आगे जाने में हेल्प करना होगा। नोटिफिकेशन बेल को पुश करके जरूर ऑल कर दीजिए। 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा विथ जो सोनी I am x 582। अब इसमें इंप्रूवमेंट क्या है? इंप्रूवमेंट तो नहीं है, वो 64 मेगापिक्सल से, पर यहां पे देखिए प्रोसेसर एक फ्लैगशिप लेवल का आउटपुट आपको अच्छा देगा और स्पेक्ट्रा 380 ये आपको टेक्नोलॉजी मिलता है, यानी इमेज क्वालिटी काफी बेहतर होगा और आपको लो लाइट में भी क्वालिटी काफी बढ़िया देगा। इसमें इस बार पोर्ट्रेट मोड का भी उपयोग किया गया है वीडियो रिकॉर्डिंग में, ये मुझे काफी अच्छा लगा। इंप्रूव एआई टेक्नोलॉजी, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो दो करके मैक्रो एंड डेप्थ और सामने 20 मेगापिक्सल का। तो सब फीचर्स हैं, पर पोर्ट्रेट मोड का फीचर्स मुझे काफी अच्छा लगा। 5160 एमएच का बैटरी और यहां पे आपको 2 दिन का बैटरी बैकअप जरूर मिलेगा, पर 33 वाट का फास्ट चार्जर आपको मिलता है और ये फास्ट चार्ज होने में सहायता करेगा। बैटरी कैपेसिटी थोड़ा सा कम है और यहां पे आपको और एक चीज अच्छा मिलता है और मुझे वो चीज काफी अच्छा लगा और वो है इसका यूआई। पोको का यूआई MIUI 12 के साथ और इसमें एड्स नहीं आएगा पोको ने कहा, और उसी के साथ यहां पे जो ब्लोटवेयर्स वो भी आपको नहीं मिलेगा। आपको साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है और उसी के साथ इसमें आपको फेस अनलॉक सब कुछ मिल जाता है। तो इस प्राइस में मैं ब्लाइंडली ये आपको रिकमेंड करना चाहता हूं, पर रिव्यू आने दीजिए और unboxing करूंगा उसके बाद डिसाइड कर लेना। तो काफी अच्छा बढ़िया फोन है और पोको ने इस बार सही में अच्छा काम किया, पर थोड़ा सा कैमरा को और अपग्रेड करना चाहिए था। धन्यवाद।